माननीय सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई और एक किस्त में भुगतान को लेकर आया एक ताज़ा अपडेट। जय हिंद साथियों, नमस्कार। OROP-2 के ऊपर एक लेटेस्ट अपडेट आया है और ये अपडेट जारी किया है मेजर जनरल सतबीर सिंह साहब सेना मेडल ने। हम सीधा चलते हैं उस ट्वीट के ऊपर जिसमें पूरे कंटेंट को समझेंगे कि इन्होंने एक किस्त में एरियर को जारी करने के ऊपर और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में जो एफिडेविट सरकार द्वारा दायर किया गया है उसके ऊपर क्या अपडेट है। देखिए साथियों, One Rank One Pension, Honourable Supreme Court granted extension till 15 December 22 for payment arrears. Government filed miscellaneous application for another extension of 3 months pending for hearing. Now government announced arrear 4 by 6, यानी छः छः महीने की चार इंस्टॉलमेंट में monthly installments payment in 2 years 9 months instead of 3 months, not fair to soldiers. Government must pay full arrears immediately. सबसे पहले इन्होंने कहा है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को 15 दिसंबर 2022 तक पेमेंट एरियर करने के लिए समय दिया था, लेकिन सरकार ने एक मिसलेनियस एप्लीकेशन डाल दी है और 3 महीने के एक्सटेंशन के लिए, जो कि अभी तक ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। सरकार को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार 3 महीने यानी 15 जून 2022 तक एरियर्स का पेमेंट करना था, उसके ऊपर 9 महीने सरकार और लेने जा रही है। आप सभी को पता है कि जून से दिसंबर तक 6 महीने पहले से हो चुके थे और अब मार्च तक यदि एक्सटेंशन मिल जाएगा तो 9 महीने टोटल हो जाएंगे। तो 9 महीने मार्च तक हो जाएंगे, उसके बाद सरकार 2 साल में पेमेंट करेगी। इसका मतलब 2 साल 9 महीने में पूरा एरियर का भुगतान होगा। इसके लिए मेजर जनरल सतबीर सिंह साहब सेना मेडल ने सरकार से गुजारिश की है कि वो पूरा का पूरा एरियर सिंगल इंस्टॉलमेंट में तुरंत प्रभाव से जारी करें। तो साथियों, ये थी अपडेट। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे इसी प्रकार की एक और लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।